दोस्तों, मैं Jio Sim के ऊपर एपीएन सेटिंग्स वाला वीडियो बहुत ज़्यादा लाते रहता हूं और आप सभी को बताता हूं कि किस प्रकार से अपने जियो के सिम पे एपीएन करके, एपीएन सेटिंग करके अपने इंटरनेट को स्पीड कर पाओगे। फ्रेंड्स, उस वीडियो पे आप सभी का बहुत अच्छा प्यार मिलता है और आज का वीडियो जो होने वाला है जियो एपीएन के ऊपर नहीं होने वाला है, क्योंकि उस वीडियो सब पे आप सभी का कॉमेंट आता रहता है कि मुझे जो है call ended का प्रॉब्लम आ रहा है जियो के सिम पे। आज का वीडियो जो है उसी के ऊपर होने वाला है। आज का वीडियो का टॉपिक जियो के call ended problem वाला है। अगर आप भी फेस कर रहे हो जियो का call ended problem तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देख लीजिए, आपको जो इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करने के बाद में आप अगर मेरे चैनल पे नए आए हो, पहली बार आकर के वीडियो को देख रहे हो, तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि मैं इस प्रकार का जब भी हेल्पफुल वीडियो लाऊंगा तो आपको भी सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि किन किन केस में, किन किन कंडीशन में आपको jio call ended का प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। तो अभी मैं मोबाइल के स्क्रीन पर जो जो करके दिखाऊंगा आपको डिस्प्ले हो जाएगा और उसी प्रकार से अपने फ़ोन में कर देना है, फिर आप जो है इस प्रॉब्लम से छुटकारा आपको मिल जाएगा। तो अभी मैं अपने फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन सा आपको सेटिंग्स करना है। तो यहाँ पर मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू हो रहा है। तो यहाँ पे जो है मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू, चालू हो गया और यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आपको सेटिंग्स में आना है। तो सेटिंग्स में आ जाना है और सेटिंग्स में आने के बाद में आपको यहाँ पे सिम कार्ड वाला जो ऑप्शन मिलेगा, हो सकता है आपके फ़ोन में अलग टाइप से दिखाई दे। तो यहाँ पे मेरे फ़ोन में dual SIM and cellular network type का ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको सिम कार्ड आपको वो चूज करना है जिस पे आप जियो का सिम लगाए हैं। तो यहाँ पे सिम वन पे मैं क्लिक करता हूँ और सिम वन पे क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे देखोगे नीचे तो डाटा रोमिंग इसको ऑन रखना है और V O L T calls ये जो है इसको भी इनेबल रखना है। अगर आपके फ़ोन में इस प्रकार से ये ऑफ हो तो इसको ऑन कर देना है। ऑन करने से आपका जो है call ended problem छुटकारा मिल जाएगा आपको, अगर सिर्फ सिर्फ इतना प्रॉब्लम है तो। तो यहाँ पे देखो तो मेरा ऑन है, लेकिन फिर भी मुझे प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। तो हो सकता है आपके फ़ोन में कोई दूसरा सेटिंग्स और इनेबल हो गया हो। तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको क्या करना है, फिर से बैक आना है और बैक आने के बाद में आपको कॉल सेटिंग्स में आना है। तो कॉल सेटिंग्स में आ जाते हैं। तो कॉल सेटिंग्स में आने के बाद फ्रेंड्स मैंने डायलर को ओपन किया। आप कॉल सेटिंग्स में जा सकते हो, किसी प्रकार से सेटिंग में जाकर भी जा सकते हो। तो मेरा जो है रियलमी का फ़ोन है, तो मैं डायलर को ओपन किया हूँ और यहाँ पे ऊपर जो है थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिल रहा है। तो आपका हो सकता है नीचे में दिखाई दे, दे थ्री लाइन का ऑप्शन है तो थ्री डॉट का, उस पर क्लिक करके आपको सेटिंग्स में आना है। तो मैं सेटिंग्स में आ गया हूँ कॉल सेटिंग्स में और उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपके फ़ोन में हो सकता है एडवांस सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे, लेकिन यहाँ पे जो है कैरियर कॉल सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद में मुझे यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे फोर्थ नंबर पे एक ऑप्शन मिल रहा है कॉल बैरिंग का, तो सिंपल इस पर टैप करना है और इस पर टैप करने के बाद में फ्रेंड्स आपको सिम जो आप Jio Sim लगाए जिसमें उसको टैप कर देना है। तो इस पर मैंने टैप कर दिया तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे मुझे शो हो रहा है नेटवर्क और सिम कार्ड एरर। तो हो सकता है आपके फ़ोन में इस प्रकार से मतलब ऑप्शन आ जाए, लेकिन यहाँ पे देखो ना साइड में तो एक बटन मिल रहा है, एक नहीं यहाँ पे बहुत सारा बटन मिला है, सब बटन को ऑफ होना चाहिए यहाँ पे। तो मेरे फ़ोन में सब ऑफ है, लेकिन फिर भी मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो हो सकता है कोई और सेटिंग यहाँ पे ख़राब हो गया हो, तो उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको फिर से सेटिंग्स में आना है और सेटिंग्स में आने के बाद में फिर से आपको सिम कार्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और फिर से आपको जियो के सिम पे टैप करना है और उसके बाद यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम्स का एक ऑप्शन मिलेगा आपको, सिंपल उस पर टैप करना है। इस पर टैप करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपको डिफॉल्ट एपीएन मिलेगा जियो के सिम पे। तो हो सकता है आप कोई दूसरा एपीएन भी किए होंगे तो उसको जो है सेलेक्ट करके अप्लाई करके रखना है। तो यहाँ पे देख सकते हो टिक लगा हुआ है ग्रीन कलर का, तो ये जो है अप्लाई है, लेकिन मुझे फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो हो सकता है आपके फ़ोन में एक और सेटिंग है जो ख़राब हुआ हो, तो उसके लिए मैं आपको फिर से सेटिंग्स में ही आने के लिए बोलूँगा और आपको फिर से सिम कार्ड वाला ऑप्शन में ही आने के लिए बोलूँगा। उसके बाद आपको फिर से जियो के सिम पे क्लिक करने के लिए बोलूँगा और यहाँ पे प्रेफर नेटवर्क टाइप का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर टैप करने के लिए आपको मैं बोलूँगा। इस पर आपको टैप करके चेक करना है आपके फ़ोन में कि यहाँ पे देख सकते हो तीन ऑप्शन मिला हुआ है, four G, three G, two G auto, three G, two G auto, two G only. लेकिन यहाँ पे किसी पे ये टिक नहीं है। ग्रीन कलर का यहाँ पे जैसे टिक करूँगा तो ग्रीन, ग्रीन कलर का हो, हो जाएगा। तो हो सकता है आपके फ़ोन में कुछ किसी और प्रकार से टिक हो, तो यहाँ पे मैं टिक करता हूँ। टिक करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो मैंने जैसे ही टिक किया तो ये ग्रीन कलर का बन गया। अब जो है इस प्रॉब्लम से मुझे छुटकारा मिल गया है। अगर आपके फ़ोन में इस प्रकार से जो सेटिंग मैंने आपको बताया इस प्रकार से कर दे तो, तो आपके फ़ोन में इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा, आपको call ended का प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं इतना ही बताने वाला था। अगर आपको फिर भी कहीं पे प्रॉब्लम आता है तो नीचे कमेंट करके जोर से बताइएगा, मैं आपको पूरा का पूरा हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, इतना ख्याल रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।